आज आपको सोने के मूठियों के बारे में जानकरी देने जा रही है। प्रतम मूठियां देखते हैं कि कितने प्रकार की त्यार हो रही है। मूठी चार प्रकार की त्यार होती है। प्रत्म धलाई वाली जो सीधा ही सोने की सोने को गला करके उसमें से बिजयन बना दिये जाता है और वो उसी के अंदरी सांचा बन करके बाहर निकलाता है दूसरा उसे स्पेशल त्यार किया जाता है जैसे ठपे वाली यह दो तरह के ठपे हैं इन दोनों ठपों को पत्ती में ठोक करके बाहर निकाला जाता है और बाहर निकाले हुआ इसे काट करके आपस में ऐसे दोनों तरफ से जोड़ दिये जाता है एक इस तरफ से और एक इस तरफ से जोड़ दे जाता है और पीछे इसके गोलाई करकर के इसे जोड़ करके मूठी तार की जाती है तीसरा नगीनों वाली तार की जाती है उसमें नग फिट के जाते हैं चोथा तारों माली त्यार की जाती है उसमें तारें जोड़ करके उसमें को अच्छा डिजैन दिया जाता है पर्थम पर्थम मूठी मनाने से पहले हम ग्राह का माप लेते हैं वी उसके उपर कौन सा नमर फिट हो रहा है जैसे अब ये मैं अपना माप ले रहा हूं और मेरा अपना माप अठाइश नमर जैसे लूज है तो इसको और करें तोड़ा सा धुछें नमबर भी इसशmb़ाशा लूज है फिर आम इसको थोड़ा सा और तैप देखी अगे और यह यह मेरों ठोड़ा भाष्य लग कि यह प्र फिर तोड़ा सा टाइट को मोठी में कि कह रहत ये मुझे 22 नमर की फिट आ रही है ये 22 नमर का माप मुझे फिट है अब ये इसी माप के उपर ये उजार है इस उजार को इसके अंदर से ऐसे डाल दिया जाता है और उसके उपर से थोड़ा सा एक निशान लगा दिया जाता है इस प्रकार से ये निशान लगा दिया जाता ह ये माप यहां तक फिट हो रहा है ये 22 नमबर माप यहां तक फिट होगा और उसके उपर सुना अगला करके और उसको मशीनिंग अंदर दे करके फिर उसकी पत्ती बना करके प्रथम यदि हमने नगीने वाला बनाना है तो नगीने का सांचा प्रथम त्यार कर लिया जाएगा प्रफम इसका संचा त्यार कब ले जाता है। और इसको कैसे त्यार किया जाता है थोड़ा सा मैं जान करी देदू आपको पर पर इसके ओपर ये नगीना किस प्रकार से लगा हुआ है ये ये गुलाई करके और उसमें ये नगर रख दिया जाता है फिर चारों तरफ ये डिजयन बने हुए कि ये चारों तरफ डिजयन बने हुए हैं इसपरकार ऐसे गुलाई करके आप से खुमा घुमा करके विजयन बनाने कब फिर उसको नीचे से बाइस नमबर गुलाई करके बोल गुमा दिया जाता है इस प्रकार ये नग वाली उटी त्यार हो जाती है दूसरी मरदाना उठी मर्दाना मूठी को जैसे ठप्टे वाली मैंने पहले बताया इसी प्रकार इसको प्लेन पत्यों में भी काड़ के जाता है और उपर मशीन से इसकी डिजैनिंग कर दी जाती है अब यह मुठ्यों का हमारे जो प्रोग्राम था आज पूर्ण हुआ आगे और जैनों की जान कर दी जाएगी